नमस्कार, स्वागत है आपका Rajya Sabha TV में। मैं हूँ दीपक डोभाल। आप देख रहे हैं सुबह नौ बजे की खबरें। शुरुआत हेडलाइंस के साथ। प्रधानमंत्री से नहीं मिलने पर वसुंधरा राजे की सफाई, कहा तय नहीं थी मुलाकात। कांग्रेस ने प्रधानमंत्री से मांगा जवाब। आडवाणी की सार्वजनिक जीवन में पारदर्शिता बरतने की सलाह। बिहार के वैशाली जिले में पोलियो वैक्सीन के बाद एक बच्चे की मौत, छह बीमार। केंद्र सरकार ने मांगी रिपोर्ट। उत्तराखंड में चारधाम यात्रा फिर शुरू, बारिश और बाढ़ की चपेट में अब भी कई राज्य। गुजरात में अब तक नौ शेरों की मौत। थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक में आज से सोलहवां विश्व संस्कृत सम्मेलन, साठ देशों के 600 से ज्यादा विद्वान शामिल, दोहरे कराधान समझौते पर हस्ताक्षर होने की उम्मीद। और ग्रीस को कर्ज वापसी में और राहत नहीं, यूरोजोन ने आर्थिक राहत कार्यक्रम को 30 जून से आगे बढ़ाने की मांग ठुकराई, 5 जुलाई को जनमत संग्रह। बीजेपी के वरिष्ठ नेता लालकृष्ण आडवाणी ने कहा है कि नेताओं को सार्वजनिक जीवन में पारदर्शिता बरतनी चाहिए। ललित मोदी विवाद के बीच उनके इस बयान के कई मायने निकाले जा रहे हैं। उधर राजस्थान के मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे के कार्यकाल ने कार्यालय ने माफ कीजिएगा दिल्ली में प्रधानमंत्री और बीजेपी अध्यक्ष से मुलाकात नहीं होने पर सफाई दी है। कांग्रेस ने वसुंधरा राजे और ललित मोदी के साथ कारोबारी रिश्तों का आरोप लगाया है।
अखबार आनंद बाजार पत्रिका से बातचीत में बीजेपी नेता लालकृष्ण आडवाणी ने ललित मोदी विवाद पर तो कुछ नहीं कहा, लेकिन सार्वजनिक जीवन में ईमानदारी को जरूरी बताया। उन्होंने कहा कि नेताओं के लिए लोगों का भरोसा बनाए रखना बड़ी जिम्मेदारी है। नैतिकता की मांग है कि राजधर्म निभाते हुए सार्वजनिक जीवन में पारदर्शिता बरती जाए। आडवाणी ने कहा कि हवाला मामले में उनका नाम आने के बाद उन्होंने इस्तीफा दे दिया था। इस बीच राजस्थान के मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे के कार्यालय ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह से पहले से मुलाकात तय नहीं थी। मुख्यमंत्री सिर्फ नीति आयोग की बैठक में हिस्सा लेने दिल्ली गई थीं और इसके बाद वो सीधे जयपुर लौट आईं। बीजेपी सूत्रों के मुताबिक शीर्ष नेता वसुंधरा की सफाई से सहमत हैं।
सत्र ठीक से ना चले उसके लिए झूठे तथ्य लाकर ईमेल के माध्यम से, फिर हम पूछते हैं कांग्रेस के प्रवक्ताओं से कि भाई ये क्या है तथ्य आपके पास, हम थोड़ी लाए तो ललित मोदी ने दिया है। अरे तुम उधार के आरोपों से और बीजेपी के नेताओं के इस्तीफे मांग रहे हो।
ललित मोदी विवाद में कांग्रेस वसुंधरा के खिलाफ हर दिन नए आरोप लगा रही है। पार्टी का आरोप है कि वसुंधरा के बेटे की जिस कंपनी में आईपीएल के पूर्व आयुक्त ललित मोदी ने तेरह करोड़ रुपए निवेश किए थे, उसमें वसुंधरा सीधे तौर पर लाभान्वित थीं। पार्टी इस मामले में लगातार प्रधानमंत्री से जवाब मांग रही है। एनसीपी अध्यक्ष शरद पवार ने कहा कि बीजेपी सरकार का कई विवादों में फंसना चिंता की बात है।
जब बीजेपी में रिवोल्ट हो रहे हैं तो मोदी जी कम से कम मुंह खोलना चाहिए और बताना चाहिए क्या सच है, क्या झूठ है और देश को इसकी हानि हो रही है, क्योंकि बाहर जाके तो बहुत कुछ बोले।
अभी मुझे तो लगता है ये माहौल तैयार करने में उनके कुछ लोग हैं, ये कोई अंदरूनी कोई स्थिति दिखती है, नहीं तो ऐसे इश्यूज को इतना डिसप्रोपोर्शनेट इम्पोर्टेंस देना हमें तो कोई आवश्यकता लगती नहीं थी, मगर बीजेपी में कुछ लोगों को लगता होगा कि भाई इसको महत्व देने की आवश्यकता है।
इस बीच ललित मोदी ने दावा किया है कि तीन क्रिकेटरों ने एक बड़े बिल्डर से घूस ली। इनमें दो भारत के और एक वेस्टइंडीज का खिलाड़ी है। ललित मोदी ने कहा कि एक सूत्र से मिली इसकी जानकारी उन्होंने 2013 में आईसीसी को दी थी। Bureau report, Rajya Sabha TV.
केंद्र प्रायोजित योजनाओं की संख्या में कटौती पर जुलाई के पहले हफ्ते में कोई फैसला हो सकता है। दिल्ली में कल शिवराज सिंह चौहान की अगुवाई में नीति आयोग के उप समूह की बैठक हुई। ड्राफ्ट मसौदे में इन योजनाओं को दो ग्रुप में बांटने का प्रस्ताव है, जिसमें केंद्र का हिस्सा 50 फीसदी से कम नहीं होगा। फिलहाल केंद्र पोषित बहत्तर योजनाएं चल रही हैं।
जल्द ही केंद्र प्रायोजित योजनाओं की संख्या बहत्तर से घटकर तीस हो सकती है। शनिवार को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अगुवाई में नीति आयोग के उपसमूह की पांचवी बैठक हुई। इसमें कटौती से जुड़े ड्राफ्ट मसौदे पर चर्चा हुई। सीईओ सिंधुश्री खुल्लर की अगुवाई में नीति आयोग के अधिकारियों की समिति 5 जुलाई तक अंतिम मसौदा तैयार करेगी।
लेकिन कुछ और सुझाव आए हैं। मैंने नीति आयोग की जो सीईओ है उनकी अध्यक्षता में मैडम खुल्लर की अधिकारियों की कमेटी बना दी है। वो इन सुझाव पर विचार करके पाँच तारीख तक फाइनल ड्राफ्ट तैयार करेगी और उसको देख के फिर मैं बाकी सब राज्यों से सहमति, सभी जो संबंधित मुख्यमंत्रीगण हैं, जो सब ग्रुप के सदस्य हैं, उनकी सहमति लूंगा और उसके बाद फाइनल रिकमेंडेशंस अनुशंसाएं माननीय प्रधानमंत्री जी को सौंपेंगे।
सूत्रों के मुताबिक ड्राफ्ट मसौदे में केंद्र प्रायोजित योजनाओं को दो समूहों में बांटने का सुझाव दिया गया है। पहले समूह कोर स्कीम में राष्ट्रीय विकास के एजेंडे पर ध्यान दिया गया है, जिसमें मनरेगा, स्वच्छ भारत मिशन और मिड डे मील जैसी योजनाएं शामिल हैं। दूसरी वैकल्पिक योजनाएं हैं, जिसमें सामाजिक सुरक्षा और सामाजिक समावेश पर जोर होगा। कोर स्कीम्स के तहत सामान्य श्रेणी के राज्यों के लिए केंद्र और राज्य 60 और 40 के अनुपात में फंडिंग करेंगे। कोर सेक्टर स्कीम्स के तहत 11 विशेष श्रेणी के राज्यों के लिए केंद्र और राज्य 90 और 10 के अनुपात में फंडिंग करेंगे, जबकि वैकल्पिक योजनाओं में फंडिंग 80 और 20 के अनुपात में होगी। विशाल दहिया, Rajya Sabha TV.
और सरकार 1 जुलाई से डिजिटल इंडिया सप्ताह मनाने जा रही है। सूचना और प्रौद्योगिकी मंत्री रविशंकर प्रसाद ने इसकी जानकारी देते हुए कहा कि इस दौरान लाखों डॉलर का निवेश आने की उम्मीद है। डिजिटल इंडिया मिशन के तहत होने वाले इस कार्यक्रम में प्रधानमंत्री ई गवर्नेंस से जुड़ी हुई तमाम योजनाओं की शुरुआत करेंगे।
केंद्रीय सूचना और प्रौद्योगिकी मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कहा है कि जुलाई के पहले हफ्ते को डिजिटल इंडिया वीक के रूप में मनाया जाएगा। इस मौके पर नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल और ई हॉस्पिटल जैसी तमाम योजनाओं का उद्घाटन किया जाएगा।
सबसे बड़ी बात है कि टेक्नोलॉजी को हम लिवरेज कैसे करें for use of common people. उसके लिए हमने बहुत सारे प्रोडक्ट्स बनाए हैं। एक तारीख को ये लॉन्च होने वाला है।
लोगों तक सूचना और तकनीक के माध्यमों की बेहतर पहुंच बनाने के लिए सरकार ने छोटे शहरों के लिए खास बीपीओ पॉलिसी बनाई है, जिसके तहत अड़तालीस हजार बीपीओ खोले जाएंगे। रविशंकर प्रसाद ने कहा कि सरकार का मकसद डिजिटल क्षेत्र में ज्यादा से ज्यादा रोजगार पैदा करना और निवेश जुटाना है।
IT, electronic manufacturing, digital India के क्षेत्र में जितने बड़े लोग हैं उनको हमने अप्रोच किया है, काफी यहां आने वाले हैं और हमें इस बात का पूरा भरोसा, भरोसा है काफी बड़ी संख्या में इसमें इन्वेस्टमेंट आएगा, इसमें एम्प्लॉयमेंट भी आएगा।
डिजिटल इंडिया वीक के मौके पर देश के कई इलाकों में वाईफाई शुरू किया जाएगा। पोस्ट ऑफिस को भी डिजिटल इंडिया मिशन से जोड़ा जाएगा। डिजिटल इंडिया वीक में देश विदेश के मशहूर उद्योगपति और आईटी प्रोफेशनल हिस्सा ले रहे हैं। नवविक्रम सिंह, Rajya Sabha TV.
अगस्त में डाक विभाग को भुगतान बैंक का लाइसेंस मिल सकता है। संचार और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कल इसकी घोषणा की। उन्होंने कहा कि इससे देश के एक लाख चौवन हजार डाकघर बैंकिंग सेवाएं दे सकेंगे। इनमें से एक लाख तीस हजार डाकघर गांवों में हैं। रविशंकर प्रसाद ने कहा कि पिछले एक साल में सत्ताईस हजार से ज्यादा डाकघरों को कंप्यूटर से जोड़ दिया गया है। डाक विभाग ने भुगतान बैंक के लाइसेंस के लिए आवेदन किया है। रिजर्व बैंक के दिशा निर्देशों के मुताबिक भुगतान यानी पेमेंट बैंक जनता को जमा और धन हस्तांतरण जैसे सीमित दायरे में सेवाएं देंगे, लेकिन ये बैंक कर्ज नहीं दे सकेंगे। दिल्ली की भ्रष्टाचार निरोधक शाखा यानी एसीबी में मचा बवाल बढ़ता जा रहा है। दिल्ली सरकार ने एसीबी के ज्वाइंट कमिश्नर एस के मीणा की नियुक्ति के खिलाफ हाईकोर्ट में एक नई याचिका दाखिल की है, जिस पर सोमवार को सुनवाई होगी। इस बीच दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने गृहमंत्री राजनाथ सिंह से मुलाकात की।
दिल्ली की भ्रष्टाचार निरोधक शाखा का कौन है मुखिया? इस सवाल का जवाब लेने के लिए दिल्ली सरकार ने अब कोर्ट का दामन थाम लिया है। दिल्ली सरकार ने हाई कोर्ट में याचिका दाखिल कर कहा है कि एसीबी में ज्वाइंट कमिश्नर के पद का कोई प्रावधान नहीं है, इसीलिए इस पद की नियुक्ति गैर कानूनी है। वहीं आम आदमी पार्टी ने भ्रष्टाचार से लड़ने के लिए राजनीतिक कार्यकर्ताओं की टीम बनाने का भी फैसला किया।
भ्रष्टाचार को रोकने के लिए अगर हमें पार्टी के स्तर पे भ्रष्टाचार निरोधी टुकड़ियाँ भी बनानी पड़े, वार्ड लेवल पे टीमें बनानी पड़े जो भ्रष्टाचार के मामलों को एक्सपोज करेंगी, जनता के सामने लाएँगी, सरकार के सामने लेकर आएँगी, तो हम इसको करने से चूकेंगे नहीं, एक पल भी हिचकिचाएँगे नहीं। और आने वाले कुछ दिनों में अगर धनात्मक संदेश नहीं मिलते हैं इस मसले के ऊपर, तो आम आदमी पार्टी इस विषय पे काम करना ग्राउंड पे शुरू कर देगी।
पार्टी का दावा है कि एम के मीणा की नियुक्ति के बाद एसीबी में एक भी एफआईआर दर्ज नहीं की गई है। इस पूरे विवाद के बीच कांग्रेस और बीजेपी ने दिल्ली सरकार के रवैये पर सवाल खड़े किए हैं।
तीन डॉक्यूमेंट दिखाते हैं कि एसीबी पहला तो आपके अंडर में आता ही नहीं, आप खुद मान रहे हैं। लेफ्टिनेंट गवर्नर होम मिनिस्ट्री के थ्रू के अंडर में आता है। ये पिछले साल तो आपने माने हैं, पिछले साल तो आप रिक्वेस्ट कर रहे थे, इस साल आप कह रहे हो ये मेरी है। ये सिर्फ जनता के का ध्यान बांटने के लिए है।
ये पूरा मामला एंटी करप्शन ब्रांच में एलजी की ओर से नियुक्त ज्वाइंट कमिश्नर मुकेश कुमार मीणा और मुख्यमंत्री की ओर से नियुक्त एडिशनल कमिश्नर एसएस यादव के बीच वर्चस्व की लड़ाई से जुड़ा है। दिल्ली सरकार हाई कोर्ट के पिछले आदेश, जिसमें एसीबी को दिल्ली सरकार के अधीन बताया गया था, के जरिए एसएस यादव को एसीबी का मुखिया बता रही है, तो वहीं केंद्र सरकार मुकेश मीणा को इसका मुखिया बता रही है। अनु दीवान के साथ विपिन चौहान, Rajya Sabha TV.
और बीजेपी में पार्टी के खिलाफ बोलकर स्टिंग में फंसे महाराष्ट्र के विधायक राज पुरोहित के खिलाफ नोटिस जारी किया गया है। पुरोहित से तीन दिन के अंदर नोटिस का जवाब देने को कहा गया है। बृहस्पतिवार को एक टीवी चैनल पर पुरोहित का स्टिंग प्रसारित हुआ था, जिसमें वो पार्टी के शीर्ष नेतृत्व की आलोचना करते हुए नजर आ रहे हैं। ओडिशा पुलिस ने प्रदेश के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक और विजिलेंस विभाग के डायरेक्टर के बी सिंह पर एफआईआर दर्ज की है। उन पर प्रदेश के पूर्व डीजीपी प्रकाश मिश्रा को वित्तीय अनियमितताओं के एक झूठे मामले में फंसाने का आरोप है। ये शिकायत पूर्व सांसद और उत्कल भारत के अध्यक्ष खराबेला स्वेन ने दर्ज कराई है। वर्तमान में पूर्व डीजीपी प्रकाश मिश्रा सीआरपीएफ के महानिदेशक हैं। इससे पहले ओडिशा हाई कोर्ट ने 20 जून को प्रकाश मिश्रा के खिलाफ विजिलेंस विभाग के केस को खारिज कर दिया था। इसमें उन पर Odisha police housing and welfare corporation का चेयरमैन सह प्रबंधक निदेशक रहते हुए कुछ चुनिंदा सप्लायर्स को फायदा पहुंचाने का आरोप लगाया गया था।
पाँच राज्यों की छह विधानसभा सीटों के लिए शनिवार को हुए मतदान में लोगों ने बड़ी तादाद में हिस्सा लिया। तमिलनाडु की आरके नगर विधानसभा सीट पर चौहत्तर दशमलव चार फीसदी मतदान हुआ, जहाँ से मुख्यमंत्री जयललिता किस्मत आजमा रही हैं। वहीं केरल की अरविक्करा में भी चौहत्तर दशमलव चार फीसदी लोगों ने मतदान किया। तो त्रिपुरा के प्रतापगढ़ और सुरमा विधानसभा के साथ ही मेघालय की चोकपोर्ट सीट पर भी 80 प्रतिशत से ज्यादा मतदान हुआ है। वहीं मध्य प्रदेश के गरोठ में इकहत्तर दशमलव दो चार फीसदी मतदाताओं ने वोट डाले। कथित तौर पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान का एक ऑडियो सामने आया है, जिसमें वो चुनाव में साथ देने पर पद से सम्मानित करने का लालच दे रहे हैं। इस बारे में कांग्रेस ने चुनाव आयोग से शिकायत दर्ज कराई है। आपको बताएँ कि इन सभी सीटों पर वोटों की गिनती 30 जून को होगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज सुबह 11 बजे आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम के जरिए लोगों को संबोधित करेंगे। ये नौवां मौका होगा जब वो जनता से अपने मन की बात करेंगे। इससे पहले वो इस कार्यक्रम में 30 मई को लोगों से मुखातिब हुए थे। इसमें उन्होंने वन रैंक वन पेंशन और बोर्ड परीक्षा में सफल छात्रों के बारे में विचार व्यक्त किए थे। इसके अलावा किसान चैनल के बारे में भी उन्होंने बात की थी। प्रधानमंत्री मोदी ने बीते साल मन की बात कार्यक्रम की शुरुआत की थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज झारखंड के गौरिया कर्मा में प्रस्तावित राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान संस्थान की आधारशिला रखेंगे। गौरिया कर्मा में प्रस्तावित राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान संस्थान का निर्माण करीब एक हजार करोड़ की लागत से होना है। वहीं एक दूसरे कार्यक्रम में प्रधानमंत्री अपने संसदीय निर्वाचन क्षेत्र वाराणसी में एकीकृत विद्युत विकास कार्यक्रम का भी उद्घाटन करेंगे। आईपीडीएस विद्युत मंत्रालय के प्रमुख कार्यक्रमों में से एक है। इसका लक्ष्य सभी के लिए चौबीसों घंटे और सातों दिन बिजली आपूर्ति सुनिश्चित करना है। इस कार्यक्रम की घोषणा 2014-15 के बजट में की गई थी। इस योजना के लिए केंद्र सरकार 45,800 करोड़ रुपए की सहायता उपलब्ध कराएगा। इसके अलावा प्रधानमंत्री काशी हिंदू विश्वविद्यालय में एक ट्रॉमा सेंटर का उद्घाटन भी करेंगे। और फिलहाल रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद कुछ और खबरें होंगी।
आवाज और गायकी का मुख्तलिफ अंदाज,
कोई म्यूजिक भी आप सीखें, किसी प्रकार का संगीत सीखें, आपको क्लासिकल का आधार बनाना बहुत ज़रूरी है, उसकी बुनियाद बनानी ज़रूरी है।
घरानेदार गायकी का रोशन चिराग।
क्लासिकल मौसीकी ना कभी ख़त्म हुई है ना होगी।
मिलिए शख्सियत में दिल्ली घराने की मशहूर मारूफ हस्ती उस्ताद इकबाल अहमद खान से, सिर्फ Rajya Sabha TV पर।
Rajya Sabha टेलीविजन की खास श्रृंखला महामहिम राज्यपाल में आपका स्वागत है। हम आज आ पहुँचे हैं देश के एक बेहद खूबसूरत राज्य छत्तीसगढ़ में।
हमारे पिताजी कपड़े के व्यापार में थे। वो बड़े धार्मिक प्रवृत्ति के भी थे। अपने व्यापार से जो समय मिलता था वो धार्मिक कार्यों में समय लगाते थे और इस बैकग्राउंड के अंदर अपनी परवरिश हुई। कॉलेज में जाने का मैं सबसे पहला था परिवार का। एक मॉरल डेग्रेडेशन हमारी जिंदगी के हर पहलू में आई, जिससे राजनीति भी अछूती नहीं रही।
महामहिम राज्यपाल के इस एपिसोड में हमारे आज के मेहमान हैं बलराम जी दास टंडन।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। देश की कुछ और खबरों पर नजर डालते हैं। मेघालय पुलिस और सेना ने एक बड़ी कार्रवाई करते हुए एएमईएफ आतंकी संगठन के दो उग्रवादियों को मार गिराया है। खुफिया जानकारी मिलने के बाद असम से सटी मेघालय सीमा पर यह कार्रवाई की गई। आतंकियों से हथियार भी बरामद हुए हैं। माना जा रहा है कि ये आतंकी किसी बड़े हमले की तैयारी में थे। मणिपुर के चंदेल जिले में सेना के काफिले पर हमले के बाद पूर्वोत्तर राज्यों में चौकसी बढ़ा दी गई है। इस हमले में पूर्वोत्तर के कई गुटों का हाथ था। इसके बाद सेना ने म्यांमार में बड़ी कार्रवाई कर कई आतंकवादियों को मार गिराया था। असम में आज सुबह पाँच दशमलव छह तीव्रता के भूकंप के झटके महसूस किए गए। हालाँकि भूकंप से जानो माल के किसी नुकसान की फिलहाल कोई खबर नहीं है, लेकिन भारतीय मौसम विभाग के ने भूकंप के झटके को मध्यम तीव्रता वाला बताया है। भूकंप के झटके भूटान, बांग्लादेश और नेपाल में भी महसूस किए गए। शुरुआती जानकारी के मुताबिक भूकंप का केंद्र असम के बासुगांव से 23 किलोमीटर उत्तर की ओर था। कई राज्यों में भारी बारिश के बाद आई बाढ़ से लोगों की मुश्किलें बढ़ गई हैं। केरल में तेज बारिश के चलते तीन लोगों की मौत की खबर है। वहीं गुजरात में बाढ़ की वजह से मरने वाले शेरों की संख्या नौ हो गई है। उत्तराखंड में अभी भी करीब पंद्रह हजार श्रद्धालु फंसे हुए हैं। हालाँकि मौसम सामान्य होने के बाद उत्तराखंड में चारधाम यात्रा फिर से शुरू कर दी गई है। मौसम विभाग ने अगले कुछ दिनों में असम, सिक्किम, उत्तराखंड, कश्मीर और गुजरात में तेज बारिश की आशंका जताई है।
उत्तराखंड में मौसम सामान्य होने के बाद चारधाम यात्रा फिर से शुरू कर दी गई है। हालाँकि कुछ इलाकों में अब भी श्रद्धालुओं के फंसे होने की आशंका के मद्देनजर सेना ने राहत और बचाव काम तेज कर दिया है। शनिवार को सड़क सीमा संगठन और राज्य के आपदा प्रबंधन बल के अधिकारियों ने बैठक कर हालात की समीक्षा की।
हालात बिल्कुल सामान्य हैं और बल्कि मुझे अखबारों में पढ़ करके आश्चर्य हो रहा है, जैसे कोई असाधारण स्थिति हो और ऐसी कहीं कुछ नहीं है। सब लोग व्यवस्थित तरीके से जहां पर रखा गया है वहां है।
गुजरात में हालात धीरे धीरे सामान्य हो रहे हैं। हालाँकि अब भी कई गांवों में पानी भरा है। बाढ़ से राज्य में जान माल की भारी तबाही हुई है। बाढ़ के बाद अब लोगों को महामारी का डर सताने लगा है। बारिश की वजह से बिजली और संचार सेवाएँ भी बाधित हुई हैं।
ચાર વાગે પાણી આવી ગયું છે. ચાર ને છ મિનિટે પાણી આવ્યું હતું અને પાણી આવતે ને ચાર ને આઠ મિનિટે.
वहीं असम में बाढ़ के चलते लोग घरों में रहने को मजबूर हैं। स्थानीय लोगों को खाने पीने की चीज़ों के लिए भी खासी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। सोनितपुर और लखीमपुर में अब भी हालात बेहद खराब हैं। ब्रह्मपुत्र और इसकी सहायक नदियाँ अब भी खतरे के निशान से ऊपर बह रही हैं।
ট্ৰাকত আছিলে ট্ৰাকৰ পৰা তেওঁ জাপ মাৰি যেতিয়া পানী বাঢ়ি গ'ল পানী বাঢ়িছে যেতিয়া পানীৰ পৰা ট্ৰাকৰ পৰা জাপ মাৰিছে।
जम्मू कश्मीर में अब हालात पहले से बेहतर हैं। हालाँकि बाढ़ के चलते राज्य में कई पुल और सड़कें बह गई हैं। मौसम विभाग ने अगले कुछ दिनों में कई राज्यों में भारी बारिश की चेतावनी दी है। इनमें असम, सिक्किम, उत्तराखंड, कश्मीर और गुजरात शामिल हैं। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Bihar के वैशाली जिले में पोलियो की वैक्सीन देने के बाद एक बच्चे की मौत हो गई, जबकि छह बच्चे बीमार हैं। केंद्र सरकार ने इस मामले में बिहार से रिपोर्ट मांगी है। हालाँकि बिहार सरकार ने कहा है कि पहली नजर में ये पोलियो वैक्सीन से मौत का मामला नहीं लगता है।
वैशाली जिले के शाहपुर गाँव में पोलियो की वैक्सीन लेने वाले बच्चों का जिला अस्पताल में इलाज चल रहा है। शुक्रवार को गाँव के बच्चों को पोलियो वैक्सीन देने के महज कुछ घंटों बाद ही सात महीने के एक बच्चे की मौत हो गई, लेकिन बिहार सरकार इसे पोलियो वैक्सीन से मौत का मामला नहीं मान रही।
कि उसी वायल से अन्य बच्चों को भी टीके पड़े हैं, उनमें कोई एडवर्स इफेक्ट नहीं है। इसका मतलब है कि वैक्सीन जो थी वो खराब नहीं थी। अगर वैक्सीन खराब होती है तो अन्य बच्चों को भी उस पर उसका असर आना चाहिए, लेकिन ऐसा कोई चीज नहीं देखी, कोई टॉक्सिसिटी उस वैक्सीन में नहीं थी।
जिले में अब तक गाँव में जाकर ही बच्चों को पोलियो की दवा पिलाई जाती थी। ये पहला मौका था जब वैक्सीन के लिए शिविर लगाया गया था। डॉक्टरों का दावा है कि जिस बच्चे की मौत हुई है उसे हल्का बुखार था।
गर्मी के वजह से कुछ गड़बड़ी हुई है, बेवासी उल्टी टाइप के हुआ है, कुछ बुखार आया होगा, यही प्रॉब्लम है, सब खतरे से बाहर है।
विश्व स्वास्थ्य संगठन ने 2014 में भारत को पोलियो मुक्त घोषित कर दिया था। तब भारत में 2011 के बाद पोलियो का कोई भी मामला सामने नहीं आया था। Bureau report, Rajya Sabha TV.
हवाई यात्रियों का पक्ष लेते हुए सरकार ने फिलहाल चेक इन सामान पर शुल्क लगाने की विमानन कंपनियों की मांग को खारिज कर दिया है। विमानन कंपनियों ने सरकार से इसकी अनुमति मांगी थी। नागरिक उड्डयन राज्य मंत्री महेश शर्मा ने कहा कि फिलहाल सरकार ने सस्ती विमानन कंपनियों की इस मांग को स्वीकार नहीं किया है, क्योंकि इससे यात्रियों पर अतिरिक्त बोझ पड़ेगा।
इससे पहले डीजीसीए के एक वरिष्ठ अधिकारी ने कहा था कि स्पाइस जेट, इंडिगो और एयर एशिया ने नियामक के सामने बिना चेक इन सामान के किराया की नई सोच का प्रस्ताव किया है। इस प्रस्ताव को अगर मंजूरी मिलती है तो इससे यात्रियों को 15 किलो तक सामान अपने साथ चेक इन करके विमान के अंदर ले जाने की व्यवस्था खत्म हो जाएगी। न्यूजीलैंड में भारतीय उच्चायुक्त रवि थापर को भारत वापस बुला लिया गया है। उनकी पत्नी पर नौकर को बंधक बनाने और प्रताड़ित करने का आरोप था। विदेश मंत्रालय के मुताबिक मामले की पूरी जांच की जा रही है। वापस बुलाने का फैसला उस जांच टीम की रिपोर्ट मिलने के बाद किया गया, जिसे मंत्रालय ने आरोप लगाए जाने के बाद पूछताछ करने के लिए न्यूजीलैंड भेजा था। पीड़ित ने आरोप लगाया था कि थापर की पत्नी शर्मिला उसके साथ गुलामों जैसा बर्ताव करती थी। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता विकास स्वरूप ने जानकारी दी कि यह मामला 10 मई को मंत्रालय के संज्ञान में आया था, जब हाई कमीशन का एक स्टाफ मेंबर गायब हो गया था। थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक में आज से सोलहवां विश्व संस्कृत सम्मेलन शुरू हो गया है। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज सम्मेलन में बतौर मुख्य अतिथि शामिल हुई। पाँच दिन के सम्मेलन में 60 देशों के 600 से ज्यादा विद्वान हिस्सा ले रहे हैं। विदेश मंत्री भारत थाईलैंड संयुक्त आयोग की बैठक की सह अध्यक्षता भी करेंगी। इस दौरान दोनों के बीच दोहरे कराधान समझौते पर हस्ताक्षर होने की उम्मीद है। इसके अलावा किसी थाई विश्वविद्यालय में आयुर्वेद चेयर की स्थापना के लिए सहमति पत्र पर भी समझौता होगा। विदेश मंत्री इस दौरान भारतीय व्यावसायिक और शिक्षाविदों के साथ भी मुलाकात करेंगी। विदेश मंत्री का संस्कृत विद्वान और विश्व संस्कृत सम्मेलन की संरक्षक राजकुमारी महाचक्री शीरधोन से भी मिलने का कार्यक्रम है।
हेलो हाँ जी बोलना शुरू कर दिया उन्होंने शुरू
अंतर्राष्ट्रीय संस्कृत अध्ययन समवायस्य ध्येयवाक्यं तु वसुधैव कुटुम्बकम् इति वर्तते।
हाँ ये आप इसको है ना माइक काट दो आप आप मेन ले लो
पञ्चतन्त्रस्य श्लोकः अत्र स्मरणीयः। अयं निजः परावेति गणना लघुचेतसाम् उदारचरितानां तु वसुधैव कुटुम्बकम्।
ठीक है।
यूरोजोन के वित्त मंत्रियों ने आर्थिक राहत कार्यक्रम को 30 जून से आगे बढ़ाने की ग्रीस की मांग को ठुकरा दिया है। 30 जून तक आईएमएफ का कर्ज चुकाने के लिए ग्रीस को करीब डेढ़ अरब यूरो देना है। अंतर्राष्ट्रीय कर्जदाता चाहते हैं कि ग्रीस पेंशनों में कटौती करे और टैक्स दरें बढ़ाए। ग्रीस कर्ज संकट को लेकर यूरोजोन के देशों के वित्त मंत्री बदले हालात की समीक्षा करने के लिए फिर से मुलाकात करेंगे। ग्रीस में जनमत संग्रह 5 जुलाई को होना है। प्रधानमंत्री एलेक्सिस त्रिप्रास पहले ही इसका ऐलान कर चुके हैं। अगर ग्रीस अपना कर्ज नहीं चुका पाता तो वो यूरोजोन से बाहर हो सकता है और इससे बाकी यूरोप और विश्व की अर्थव्यवस्था पर भी असर पड़ सकता है। ग्रीस पिछले छह सालों से मंदी की चपेट में है। इस साल जनवरी में चुनाव जीतने के बाद से सिरिजा पार्टी ने खर्च में बेहद सख्त कटौती को कम करने का वादा किया था।
ईरान के परमाणु कार्यक्रम पर आम सहमति बनाने की समय सीमा 30 जून को खत्म हो रही है। ऐसे में इस मसले से जुड़े पक्षों के बीच बैठकों का दौर जारी है। इस सिलसिले में शनिवार को ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में ईरान और फ्रांस के विदेश मंत्रियों की बैठक हुई। हालाँकि इस बार भी कोई आम सहमति नहीं बन पाई। बैठक के बाद फ्रांस के विदेश मंत्री लॉरेंट फैबियस ने कहा कि समझौते में हो रही देरी की वजह कुछ शर्तों पर आम सहमति नहीं बना पाना है। वहीं दूसरी ओर ईरान के विदेश मंत्री जवाद ज़रीफ ने समय सीमा के पहले बेहतर समझौते की उम्मीद जताई है। अमेरिका समेत दुनिया के पाँच ताकतवर देशों का आरोप है कि ईरान चोरी छिपे परमाणु हथियार बना रहा है। हालाँकि ईरान इन आरोपों को खारिज करता रहा है। ईरान के परमाणु कार्यक्रम को लेकर कई दौर की बातचीत भी हो चुकी है, लेकिन अभी कोई आम सहमति नहीं बन पाई। आईसीसी ने वनडे क्रिकेट के नियमों में बदलाव करने का फैसला किया है। बारबाडोस में हुई सालाना बैठक में आईसीसी ने एक दिवसीय मैच में बल्लेबाज और गेंदबाज के बीच संतुलन बनाने के मकसद से कई पुराने नियमों को बदल दिया है। पाँच जुलाई से लागू होने वाले इन नियमों में गेंदबाजों में बल्लेबाजों का खौफ कुछ हद तक कम होगा।
बीते एक दशक में वनडे क्रिकेट बल्लेबाजों का खेल बनता जा रहा है। 300 का स्कोर अब सामान्य सी बात रह गई है। खेल के कुछ नियमों की वजह से गेंदबाजों के सामने हमेशा बल्लेबाजों का खौफ छाया रहता था, लेकिन अगले महीने 5 जुलाई से वनडे क्रिकेट की सूरत बदलने वाली है। आईसीसी ने वनडे के नियमों में कुछ बदलाव किया है, जिससे अब गेंदबाजों को थोड़ी राहत मिल सकेगी।
What we've tried to do there is make the game simpler for the fan, uh, and at the same time try and at least claw back a little bit of uh, balance in favor of the, the bowlers, especially in the last 10 overs of the innings.
अब आखिरी 10 ओवर में यानी 41 से 50 ओवर तक 30 गज के घेरे के बाहर पाँच खिलाड़ी रखे जा सकेंगे। पुराने नियमों के हिसाब से पारी के आखिरी 10 ओवर में बाउंड्री लाइन पर सिर्फ चार खिलाड़ी ही रह सकते थे। इसके अलावा पहले 10 ओवर में कैचिंग फील्डर लगाने की अनिवार्यता खत्म कर दी गई है। पहले कैचिंग फील्डर की अनिवार्यता की वजह से बल्लेबाजों को खुलकर शॉट लगाने का मौका मिलता था।
So to that end, we've got rid of the requirement to have compulsory close catches in the first 10 overs. Uh, secondly, we've got rid of the batting power play, and in the last 10 overs of the innings, the fielding team will allow, be allowed five uh, fielders outside the circle.
गेंदबाजों के लिए एक और राहत की बात है कि अब 15 से 40 ओवर के बीच बैटिंग पावर प्ले खत्म कर दिया गया है, लेकिन अब नो बॉल करना गेंदबाजों के लिए रनों के लिहाज से ज्यादा खर्चीला होगा। अब बल्लेबाज को हर नो बॉल पर फ्री हिट मिलेगा। इससे पहले सिर्फ ओवर स्टेपिंग नो बॉल पर ही फ्री हिट मिलती थी।
इसके अलावा बारबाडोस में हुई आईसीसी की सालाना बैठक में संयुक्त राज्य अमेरिका क्रिकेट संघ की सदस्यता को तत्काल प्रभाव से निलंबित करने का फैसला किया गया। हालाँकि अमेरिकी क्रिकेट टीम को अगले महीने होने वाली आईसीसी विश्व टी ट्वेंटी क्वालिफायर में खेलने की अनुमति दे दी है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
तो इसी के साथ इस बुलेटिन में इतना ही, लेकिन चलते चलते हेडलाइंस पर एक बार फिर से नजर। प्रधानमंत्री से नहीं मिलने पर वसुंधरा राजे की सफाई, कहा तय नहीं थी मुलाकात, कांग्रेस ने प्रधानमंत्री से मांगा जवाब, आडवाणी की सार्वजनिक जीवन में पारदर्शिता बरतने की सलाह। बिहार के वैशाली जिले में पोलियो वैक्सीन के बाद एक बच्चे की मौत, छह बीमार, केंद्र सरकार ने मांगी रिपोर्ट। उत्तराखंड में चारधाम यात्रा फिर शुरू, बारिश और बाढ़ की चपेट में अब भी कई राज्य, गुजरात में अब तक नौ शेरों की मौत। बैंकॉक में सोलहवां विश्व संस्कृत सम्मेलन शुरू, साठ देशों के 600 से ज्यादा विद्वान शामिल, थाईलैंड से दोहरे कराधान समझौते पर हस्ताक्षर की उम्मीद। और ग्रीस को कर्ज वापसी में और राहत नहीं, यूरोजोन ने आर्थिक राहत कार्यक्रम को 30 जून से आगे बढ़ाने की मांग ठुकराई, 5 जुलाई को जनमत संग्रह।